हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel ITI classes में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे trade theory instrument mechanic second year के कुछ इंपॉर्टेंट MCQs की। और जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये सभी MCQs जो हैं आपको चैप्टर वाइज दिए जा रहे हैं और इन सभी को आप पीडीएफ में भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना होगा और ग्रुप का जो लिंक है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, तो वहाँ से आप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। तो यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना ताकि हमारी वीडियोस का जो नोटिफिकेशन है वो आप तक पहुंचता रहे। तो आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका कि ट्रांसड्यूसर का चयन निम्न में से किसके आधार पर किया जाता है। सबसे पहले तो बात करते हैं ट्रांसड्यूसर होते क्या हैं। ट्रांसड्यूसर एक ऐसी डिवाइस होती है, एक ऐसी युक्ति होती है जो एक प्रकार की ऊर्जा को दूसरे प्रकार की ऊर्जा में बदलने की क्षमता रखती है और इनका जो उपयोग है वो भौतिक राशियों को मापने के लिए किया जाता है, उनको रिप्रेजेंट करने के लिए किया जाता है। जैसे यदि हम बात करें माइक्रोफोन की, तो उसमें क्या होता है कि उसमें जो आपको ध्वनि संकेत मिलते हैं, मतलब जो आपको साउंड्स के सिग्नल मिलते हैं, उनको क्या करता है ये विद्युत सिग्नल्स में या फिर विद्युत संकेत में परिवर्तित करता है। तो ट्रांसड्यूसर का कार्य क्या होता है, एक प्रकार की ऊर्जा को दूसरे प्रकार की ऊर्जा में बदलना। तो इसमें पूछा गया है कि इनका चयन किसके आधार पर करते हैं। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं मापन की प्रकृति पर, दूसरा ऑप्शन है भार प्रभाव पर, तीसरा ऑप्शन है मूल्य पर, चौथा ऑप्शन है ये सभी। तो इसका जो सही जवाब होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा, ये सभी। इसके बाद में सेकंड क्वेश्चन है आपका कि पोटेंशियोमीटर का उपयोग किया जाता है। पोटेंशियोमीटर जो होते हैं आपके, इनका जो उपयोग किया जाता है वो क्या होता है, प्रेशर सिग्नल को प्रेशर सिग्नल को इलेक्ट्रिकल वोल्टेज में बदलने के लिए किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसमें आपको दिया गया है, तो ये क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। तीसरा क्वेश्चन है आपका कि इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंटेशन में ट्रांसड्यूसर वह डिवाइस है जो किसी भौतिक राशि, भौतिक स्थिति या यांत्रिक आउटपुट को किसमें बदल देता है, विद्युत सिग्नल में बदल देता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद में प्रश्न नंबर चार है आपका कि स्ट्रेन गेज किस प्रकार का ट्रांसड्यूसर है। स्ट्रेन गेज की यदि हम बात करें तो स्ट्रेन गेज जो होता है आपका वो किस तरह का ट्रांसड्यूसर होता है आपका, निष्क्रिय ट्रांसड्यूसर होता है। ऑप्शन नंबर बी क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा।
इसके बाद में प्रश्न नंबर पाँच है आपका कि प्राइमरी ट्रांसड्यूसर को खालिस्तान भी कहते हैं। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं ट्रांसड्यूसर एलिमेंट, प्राविद्युत एलिमेंट, मूविंग एलिमेंट, चौथा है डिटेक्टर। तो प्राइमरी ट्रांसड्यूसर को आप क्या कहते हैं, डिटेक्टर भी कहते हैं। तो डिटेक्टर के तौर पर भी इनको इस्तेमाल किया जाता है। प्रश्न नंबर छः है आपका कि किस प्रकार के ट्रांसड्यूसर में पोटेंशियोमीटर होता है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं प्राइमरी और सेकेंडरी ट्रांसड्यूसर, दूसरा ऑप्शन है प्रेशर वोल्टेज ट्रांसड्यूसर, तीसरा ऑप्शन है स्ट्रेन गेज ट्रांसड्यूसर, चौथा ऑप्शन है पीजो इलेक्ट्रिक प्रेशर ट्रांसड्यूसर। तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा, प्रेशर वोल्टेज ट्रांसड्यूसर। इसका उपयोग किस चीज़ में करते हैं आप, तो पोटेंशियोमीटर का जो आप यूज़ करते हैं वो प्रेशर वोल्टेज ट्रांसड्यूसर में करते हैं। इसके बाद में प्रश्न नंबर सात है आपका कि कैपेसिटिव टाइप ट्रांसड्यूसर में प्रेशर बढ़ने पर धारिता को बदलते हुए चालक प्लेटों में क्या परिवर्तन आता है। तो कैपेसिटिव टाइप ट्रांसड्यूसर जो होते हैं, जब आप उसमें प्रेशर बढ़ाते हैं तो धारिता बदलने के लिए उसमें क्या होगा, जो आपकी चालक प्लेटें होती हैं वो क्या करती हैं, दूर दूर होने लगती हैं, एक दूसरे से क्या होने लगती हैं, दूर दूर होने लगती हैं। तो ऑप्शन नंबर बी इसमें आपको दिया गया है, ये इसका राइट आंसर होगा। क्योंकि क्या होता है कि जो आपकी धारिता होती है वो प्लेटों की बीच की जो दूरी होती है उनके व्युत्क्रमानुपाती होती है। तो यदि आप क्या करेंगे, धारिता को बढ़ाएंगे तो क्या हो जाएगी आपकी, उन दोनों के बीच की दूरी कम हो जाएगी, और यदि आपकी दूरी कम होगी तो आपकी धारिता जो है बढ़ जाएगी। यही इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का इसमें अर्थ होता है। इसके बाद में प्रश्न नंबर आठ है आपका कि ट्रांसड्यूसर की माध्यमिक स्टेज का क्या कार्य है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि ट्रांसड्यूसर की जो स्टेज होती हैं वो कितनी होती हैं। तो इसमें आपको याद रखना है कि जो आपके ट्रांसड्यूसर होते हैं उसमें चार स्टेज होती हैं। पहला जो होता है इसमें संसूचक अथवा संवेदक स्टेज होती है, सेकंड होती है आपकी माध्यमिक स्टेज, जो थर्ड होती है आपकी वो ट्रांसडक्शन स्टेज होती है, और चौथी होती है आपकी संकेत प्रक्रिया स्टेज। तो इसमें पूछा है कि जो माध्यमिक स्टेज होती है उसका क्या कार्य होता है। तो इसका एक कार्य होता है कि ये क्या करता है, प्रारंभिक स्टेज से जो आपको सिग्नल्स मिलते हैं उनको थर्ड स्टेज के इनपुट पर ट्रांसफ़र कर देता है। तो ऑप्शन नंबर बी क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद में प्रश्न नंबर नौ है आपका कि संवेदक या संसूचक का गुण है। तो संवेदक या फिर संसूचक, अभी हमने आपको बताया कि ये क्या होती है, ट्रांसड्यूसर की पहली स्टेज होती है। अब इसका गुण क्या होता है, इसका गुण ये होता है कि ये भौतिक तथ्य जो भी आपके क्या होते हैं, फिजिकल फैक्ट्स होते हैं या फिर प्रभाव होते हैं उनको क्या करता है, सेंस करता है, बट उनको विकृत नहीं करता। तो ऑप्शन नंबर सी क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा, भौतिक तथ्य या प्रभाव को सेंस करना किंतु उसे विकृत न करना। विकृत का मतलब एक तरह से क्या हो, उसको डिस्टर्ब न करना। प्रश्न नंबर दस है आपका कि मैक्लियोड गेज में द्रव को किस ओर कंप्रेस किया जाता है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं, उच्च दाब द्रव को निम्न दाब द्रव की ओर, दूसरा ऑप्शन है निम्न दाब द्रव को उच्च दाब द्रव की ओर, तीसरा ऑप्शन है निम्न क्षेत्रफल से अधिक क्षेत्रफल की ओर, और चौथा ऑप्शन है इसमें कि इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा कि मैक्लियोड गेज जो होता है वो क्या करता है, जो आपका द्रव होता है उसको निम्न दाब से उच्च दाब की ओर क्या करता है, कंप्रेस करता है। तो ऑप्शन नंबर बी क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। प्रश्न नंबर ग्यारह है आपका कि आयोनाइजेशन प्रक्रिया में किस अणु को हटाया जाता है। आप सब जानते हैं कि जब किसी भी अणु का आप आयोनाइजेशन करते हैं तो क्या होता है, उसमें जो है इलेक्ट्रॉन्स का आदान प्रदान करते हैं, ना कि जो उसमें प्रोटॉन होते हैं न्यूट्रॉन होते हैं उनका करते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा, इलेक्ट्रॉन। तो किसी अणु से किस किन को हटाया जाता है, इलेक्ट्रॉन्स को हटाया जाता है। प्रश्न नंबर बारह है आपका कि स्लैक डायफ्राम गेज के द्वारा मापा जाता है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है वायुमंडलीय दाब से कम दाब, दूसरा ऑप्शन है वायुमंडलीय दाब से अधिक दाब, तीसरा ऑप्शन है घनत्व, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा, वायुमंडलीय दाब से कम दाब को स्लैक डायफ्राम गेज के द्वारा मापा जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद में तेरहवां प्रश्न है आपका कि निम्न में से कौन सा गेज गैस की तापीय चालकता में आने वाले सेंसिंग परिवर्तनों के मापन द्वारा दाब का मापन करता है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है पिरानी गेज, दूसरा ऑप्शन है स्लैक डायफ्राम गेज, तीसरा ऑप्शन है मैक्लियोड गेज, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा, इनमें से कोई नहीं। इसके बाद में प्रश्न नंबर चौदह है आपका कि दाब मापन के लिए उपयोग किया जाने वाला डायफ्राम होता है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है हल्का, दूसरा ऑप्शन है आकार में छोटा, तीसरा ऑप्शन है स्लैक मीन्स ढीला, और चौथा ऑप्शन है बाई मेटेलिक। तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा, स्लैक मीन्स ढीला। इसके बाद में प्रश्न नंबर पंद्रह है आपका कि धारिता मैनोमीटर किसके मापन के लिए उपयुक्त डिवाइस है। तो धारिता मैनोमीटर के द्वारा आप किसका मापन करते हैं? ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है वास्तविक दाब, दूसरा ऑप्शन है अंतरीय दाब, तीसरा ऑप्शन है ए व बी दोनों, और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो धारिता मैनोमीटर के द्वारा आप वास्तविक दाब को भी माप सकते हैं और अंतरीय दाब को भी माप सकते हैं। ऑप्शन नंबर सी क्या होगा इसका? राइट आंसर होगा। प्रश्न नंबर सोलह है आपका कि वैक्यूम है। अब वैक्यूम क्या है? वैक्यूम आपका क्या होता है? वायुमंडलीय दाब से जो आपका कम दाब होता है वो आपका क्या कहलाता है? वैक्यूम कहलाता है। मतलब जो आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा उससे कम प्रेशर को आप क्या कहते हैं? वैक्यूम कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी क्या होगा इसका? राइट आंसर होगा। इसके बाद में प्रश्न नंबर सत्रह है आपका कि एक तूर है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं एक मिलीमीटर एच जी, दूसरा ऑप्शन है एक inch H G, H G means यहाँ पर मरकरी से है, तीसरा ऑप्शन है एक वायुमंडलीय, चौथा ऑप्शन है एक किलो पास्कल। तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा आपका? एक मिलीमीटर एच जी। इसके बाद में अगला और आखिरी प्रश्न है आपका कि कैलिब्रेशन मैनिफोल्ड किस प्रकार के दाब का कैलिब्रेशन करता है। तो कैलिब्रेशन मैनिफोल्ड जो होता है आपका वो स्थिर दाब को कैलिब्रेशन करने का कार्य करता है। ऑप्शन नंबर सी क्या होगा इसका? राइट आंसर होगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही और नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कुछ और इंपॉर्टेंट MCQs की।